जय हिंद and welcome to study battle. हम लोग देख रहे हैं यूथ पब्लिकेशन जो भी प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है आरआरबी का, एनटीपीसी हो गया, ग्रुप डी हो गया, लोको पायलट हो गया, कोई भी कि सारे क्वेश्चन को कवर किया है, खासतौर से General science के क्वेश्चन को। तो हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं, इसमें सेकंड लेक्चर हम लोग का है यांत्रिकी, मैकेनिक्स। मैकेनिक्स में इसका सब चैप्टर वर्क, तो आज सब चैप्टर वर्क को देखेंगे। तो देर नहीं करते हुए जितने भी क्वेश्चन है सारे प्रीवियस ईयर को कंप्लीट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अधिक काम कर सकता है? एक घूमता हुआ पहिया काम कर सकता है कि नहीं, बंदूक की एक चलती हुई गोली और गतिशील पत्थर और एक उठाया हुआ हथौड़ा। तो जाहिर सी बात है बंदूक की चली हुई गोली अधिक काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि देखिए एक्सप्लेनेशन में देखिए, किसी भी वस्तु को कार्य करने के लिए बल और बल की दिशा में विस्थापित दूरी की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो विकल्प बी में न्यूटन गति का तीसरा नियम, क्रिया प्रतिक्रिया नियम बोलते हैं, एक्शन रिएक्शन नियम। ठीक है, जो बंदूक की निकली हुई गोली को अधिक दूर तक विस्थापित करता है, अतः बंदूक से निकली हुई गोली अधिक कार्य कर सकती है। अब देखते हैं क्वेश्चन, 20 न्यूटन का एक बल है, 2 मीटर विस्थापन हो गया, ये फोर्स हो गया, ये डिस्टेंस हो गया, ये विस्थापन हो गया, और 20 जूल कार्य वर्क दे दिया है, तो बल और बल के बीच में कोण ज्ञात करो। तो क्वेश्चन क्या, आप क्या होता है फार्मूला, डब्लू बराबर एफ एस कास थीटा। ठीक है, इसमें वैल्यू आप पुट करो, हो जाएगा आंसर। तो डब्लू बराबर W is equal to F S, F S या एफ डी कुछ भी कर सकते हैं, कास थीटा। एस क्या है, विस्थापन हो गया, ये फोर्स का वैल्यू 20 न्यूटन है और विस्थापन के 2 मीटर हो गया, और कास थीटा को कास थीटा क्योंकि हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है, और वर्क का वैल्यू क्या है, वर्क का वैल्यू क्या है, 1 है, 20 है। ठीक है, 20 है कार्य के वैल्यू। तो देखो 20 से 20 कैंसिल आउट हो गया, तो cos theta is equal to क्या हो one by two, one by two किसका वैल्यू होता है, तो cos, cos theta is equal to one by two किसका वैल्यू होता है, कास 60 अंश का। ठीक है, तो थीटा इज इक्वल टू 60 अंश। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पोर्टर जमीन से 12 किलोग्राम जम-, सामान उठाता है और उसे जमीन से 1.5 मीटर ऊपर अपने सिर पर रखता है। सामान पर उसके द्वारा किए गए कार्य की गणना करो। जी की वैल्यू दे दिया है। ऊपर उठाता है तो जाहिर यहाँ पे क्या होगा, गुरुत्व काम करेगा। ठीक है, गुरुत्व काम करेगा तो यहाँ पे फार्मूला क्या लगेगा, डब्लू बराबर एम जी एच। ठीक है, एम जी एच, एम का वैल्यू क्या है, मास दिया है बारह दिया है और जी का वैल्यू, जी का वैल्यू कहीं कहीं नाइन पॉइंट नाइन एट होता है, नाइन पॉइंट एट होता है, कहीं कहीं दस दिया होता है। जो वैल्यू दिया है उसी को रखोगे, दस दिया है दस रखोगे। एच की वैल्यू कितना कितना ऊपर उठा रहा है, वन पॉइंट फाइव मीटर। जब मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो गया, एक सौ अस्सी जूल हो गया। वर्क का मात्रा क्या हो गया, जूल। क्लियर हुआ। और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि एक हवाई जहाज चार हज़ार मीटर की दूरी तय करता है तो किया गया कार्य इतना है, तो लागू किया गया बल, तो आपको पता है डब्लू बराबर क्या होता है, एफ इंटू डी होता है। वैल्यू बस पुट करो, हो जाएगा आंसर। तो दूरी दिया है, डी के वैल्यू चार हज़ार मीटर दिया है, कार्य के वैल्यू दिया है बीस हज़ार और एफ के वैल्यू फाइंड आउट कर रहा है, तो कैंसिल आउट करोगे तो कितना हो गया, पाँच न्यूटन आंसर आएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमीन के ऊपर एक बिंदु पर किसी वस्तु के गुरुत्व गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा को आप फिर यहाँ पे गैप है, में किए गए कार्यों के रूप में परिभाषित किया है, तो इसे गुरुत्वाकर्षण के विपरीत जमीन से ऊपर, जमीन से उस बिंदु पर उठाने पर किए गए कार्य को परिभाषित किया गया है। देख लेते हैं इसको एक्सप्लेनेशन क्या है। जमीन के ऊपर एक बिंदु पर किसी वस्तु के गुरुत्व स्थिति ऊर्जा को गुरुत्वाकर्षण के विपरीत जमीन से उस बिंदु पर उठाने में किए गए कार्य के रूप में परिभाषित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलोग्राम की एक वस्तु को दस मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है, गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य होगा, जी का मान दिया nine point eight metre per second square, तो क्या होगा आंसर, वैल्यू पुट करो, डब्लू बराबर एम जी एच होता है, ठीक है, और यहाँ पे क्या दिया है, एम की वैल्यू वन दिया है, एच का मान दस दिया है और जी का मान नाइन पॉइंट एट दिया है। मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, अंठानवे जूल हो जाएगा डब्लू का मान। क्लियर हुआ, देख लीजिए आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक कुली जमीन से 20 किलोग्राम सामान उठाता है और जमीन से दो मीटर ऊपर अपने सर पर रखता है, सामान सामान पर उसके द्वारा किए गए काम की गणना करो। तो दो मीटर ऊपर उठाता है तो डी का मान रख लो यहाँ पे, और यम का मान ये है, डी का मान या एच का मान हाइट है ना, तो एच का मान रख दो, यहाँ पे दिया हुआ है यम का मान बीस किलोग्राम है, जी का मान दिया है, डब्लू बराबर क्या होता है, एम जी एच होता है, वैल्यू पुटअप करोगे आंसर आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब कोई वस्तु बल की दिशा में एक मीटर की दूरी पर एक न्यूटन के बल द्वारा चल चलती है तो किए गए कार्य की मात्रा ज्ञात करो। सेम क्वेश्चन है, एक मीटर की दूरी है, डी का वैल्यू दिया है, एफ का मान दिया है, डब्लू डब्लू का मान पूछ रहा है, तो आप डायरेक्ट फार्मूला में रखो, डब्लू बराबर एफ इंटू डी, आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस किलोग्राम वजन वाले सूटकेस को ऊपर उठाकर प्लेटफार्म पर खड़े यात्री का किया गया कार्य जीरो होगा, क्योंकि इसका इसमें क्या है, ऊंचाई नहीं दिया है, नहीं विस्थापन है, ठीक है, बल की दिशा में विस्थापन नहीं है, तो इसका कार्य क्या होगा, जीरो होगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालीस किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु क्षैतिज दिशा में पाँच मीटर प्रति सेकंड की गति से बढ़ रही है। इसकी गति दस मीटर प्रति सेकंड तक बढ़ाने के लिए इस पर किया गया कार्य कितना होगा? तो चार किलोग्राम की वस्तु है तो यम के वैल्यू दे दिया, देखिए हम लोग देखते हैं, यम की वैल्यू दे दिया है चार किलोग्राम, प्रारंभिक वेग दिया है पाँच मीटर पर सेकंड, अंतिम वेग दिया है कितना, दस मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। इस पर किया गया कार्य पूछ रहा है तो किया गया कार्य <clears throat> फार्मूला क्या होता है, डब्लू बराबर half M V square, delta V square होता है, तो V two V two minus V one square कर सकते हो, ठीक है। तो कार्य यहाँ से पता चल जाएगा, वैल्यू रखोगे एक सौ पचास जूल आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन पॉइंट वन किलोग्राम वजन की एक गेंद को स्थिर स्थिति में गिराया जाता है। जब यह दो मीटर की दूरी से गिरती है तो गुरुत्वाकर्षण बल के बल से लगने वाले कार्य कितना होगा? जी का मान दिया है, कुछ नहीं करना है। एम के वैल्यू दे दिया है, जी एच का मान दे दिया है, जी का मान दे दिया है, तो आप कार्य निकाल लोगे डब्लू बराबर एम जी एच से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक वस्तु पर एक वस्तु पर बल लगने के बावजूद भी किया गया कार्य शून्य होगा यदि उसका विस्थापन क्या होगा, शून्य होगा। तो विस्थापन, जब विस्थापन दूरी डब्लू बराबर एफ इंटू डी होता है, ये जो विस्थापन के वैल्यू ही जीरो रहेगा तो हमारा वर्क भी जीरो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लड़का 120 न्यूटन भार के एक बक्से को दो मीटर की ऊंचाई तक उठाता है, उसके द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? दो मीटर ऊंचाई तक उठाता है, 120 न्यूटन है, तो यहाँ पे क्या हो गया, एम जी के वैल्यू डायरेक्ट दे दिया है। यहाँ पे देखिए कन्फ्यूजन ना होना, यहाँ पे ऐसा ना सोचना कि यहाँ पे जी का मान ये एफ एम के वैल्यू है, न्यूटन दिया है, आप यूनिट से भी देख सकते हैं। 120 न्यूटन है तो जाहिर सी बात है ये एम जी के वैल्यू है, एम जी, ठीक है, भार का वैल्यू है। और हाइट दे दिया है एच, तो डब्लू बराबर एम जी एच होता है, वैल्यू रखो आंसर आ जाएगा। कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। यदि कार्य का मान धनात्मक हो तो उस निकाय पर कार्य हो रहा है उसकी ऊर्जा में वृद्धि होगी, ठीक है, यहाँ ऑप्शन नंबर डी रहेगा। इसको एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। ऊर्जा एक ऐसा कारक है जो कार्य करने के लिए आवश्यक होता है, अतः जिस कारण से किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता होती है उसे क्या बोलते हैं, उसे ऊर्जा कहते हैं। यदि कार्य का मान धनात्मक होता है तो निकाय पर कार्य पर ऊर्जा में वृद्धि होगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें कार्य नहीं किया जाता है, तो देखते हैं ऑप्शन, देखते हैं ऑप्शन से पता लगाएंगे। कपिल अपने कंधे पर दस किलो भार लेकर खड़ा है, खड़ा से ही फर्क नहीं पड़ता है जब तक वो कुछ उसका विस्थापन न हो, कुछ दूरी चले ना, तब तक उसका कार्य जीरो होगा, क्योंकि विस्थापन ही नहीं रहेगा तो कार्य भी जीरो होगा, ठीक है। सचिन चार किलोमीटर चलता है। एक कुली किसी बस में किसी बस से किसी कार तक एक व, एक वजन ले जाता है, तो इसमें भी देखिए विस्थापन है तो कार्य हुआ, इसमें भी विस्थापन है कार्य हुआ। अरुण मैदान पर क्रिकेट खेलता है, इसमें भी इधर उधर घूम रहा है, तो जाहिर सी बात है विस्थापन है तो कार्य हुआ, लेकिन इसमें नहीं होगा क्योंकि विस्थापन नहीं है, वो ओनली खड़ा है। क्लियर हुआ। बल द्वारा किया गया कार्य धनात्मक होगा जब बल की दिशा में विस्थापन बल की दिशा में होगा तो धनात्मक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्य शून्य होने की स्थिति में विस्थापन और लगाए जाने वाले बल के बीच का कोण क्या होगा? तो कोण क्या होगा? 90 एंगल। डब्लू बराबर एफ डी कास थीटा होता है, ठीक है। और कार्य कब शून्य होगा? जब विस्थापन शून्य हो, या विस्थापन नहीं शून्य तो थीटा का मान कितना होना चाहिए? कास 90 का मान कितना होता है? कास 90 का मान जीरो होता है, ठीक है। कास जीरो अंश का मान वन होता है, तो कास 90 का मान जीरो होगा, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे 90 एंगल होगा। क्लियर। यदि किया गया कार्य शून्य है तो बल और बल के विस्थापन के बीच में कोण कितना होगा? 90 एंगल। अभी हम लोग देखेंगे। एक कुली 100 मीटर की दूरी तक 500 न्यूटन का भार उठाता है, उसके द्वारा कार्य किया गया कार्य कितना है? 100 मीटर की दूरी तक 500 न्यूटन का भार उठाता है, उसके द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? देखिए 500 न्यूटन का भार उठाकर 100 मीटर चलता है, उसके द्वारा किया गया कार्य शून्य है, क्योंकि बल और बल के विस्थापन के बीच में जो कोण है कितना है? 90 एंगल है, इसलिए कार्य क्या हुआ? फार्मूला क्या होता है? F into D cos theta होता है। कास नब्बे अंश का मान क्या हो गया? जीरो हो गया, तो कास नब्बे अंश का मान जीरो हो गया तो टोटल जीरो हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मामले में कोई कार्य नहीं हुआ है? तो कोई कार्य नहीं हुआ, ऑप्शन देखते हैं। तो जब एक गधा अपनी पीठ पर वजन लेकर चलता है तो इस मामले में कार्य नहीं हो रहा है, क्योंकि थीटा का वैल्यू कितना है? नब्बे अंश है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 20 न्यूटन का बल किसी वस्तु पर कार्य कर रहा है तो वस्तु बल की दिशा में 4 मीटर के माध्यम से विस्थापित हो जाता है, किया गया कार्य। आप इसको बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह है, इसको देख लीजिएगा, सेम क्वेश्चन ये भी है। कार्य होता है यदि उसमें ऊर्जा होती है तो कार्य होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब विस्थापन प्रयुक्त बल की दिशा के लंबवत हो तो बल तथा बल द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? शून्य होगा। जब विस्थापन थीटा का मान नब्बे अंश होगा तो डब्लू बराबर F into D cos theta होता है। कास नब्बे अंश का मान कितना होता है? जीरो होता है। तो ये जब ये जीरो होगा, जीरो के साथ सब में मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा? कार्य का मान जीरो हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है? तो वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, बल पर निर्भर करेगा। विस्थापन और बल के बीच में, बल और विस्थापन के बीच कोण, तो फार्मूला क्या होता है देख सकते हैं, W बराबर F into D cos theta. तो फोर्स पर डिपेंड करेगा, बल पर डिपेंड करेगा, विस्थापन पर डिपेंड करेगा, थीटा की वैल्यू पर डिपेंड करेगा, लेकिन द्रव्यमान पर डिपेंड नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है? तो अभी क्वेश्चन देखें तो वस्तु के द्रव्यमान पर क्वेश्चन आया हुआ है। किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्नलिखित में किस पर निर्भर नहीं करता, सेम क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अधिक कार्य कर सकता है? तो एक चली हुई गोली, हम लोग अभी देखे हैं क्वेश्चन को, ये भी क्वेश्चन सेम है, देख लीजिएगा। कार्य होता है बल गुणे बल के दिशा में विस्थापन, तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। थर्टी टू देखते हैं, किसी वस्तु पर किया गया कार्य छप्पन जूल है, उस पर लगाया गया बल इतना है तो विस्थापन, तो आप इसको डायरेक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं। डब्लू बराबर एफ इंटू डी होता है, या एफ इंटू एस हो गया। एफ की वैल्यू क्या दिया है, सात न्यूटन दिया है, डी का मान पूछ रहा है, डब्लू का मान छप्पन है, जब इधर करोगे तो डिवाइड होगा तो डी के वैल्यू कितना हो गया, सात आठ छप्पन, मतलब आठ मीटर हो गया। क्लियर। दस न्यूटन का बल किसी वस्तु पर कार्य कर रहा है तो बल की दिशा में विस्थापन है, तो किया गया कार्य, अब इसको निकाल लेना, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। इसको भी क्वेश्चन देख लीजिएगा, आसान क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देख सकते हैं, एफ का मान जीरो दिया है, किया गया कार्य पूछ रहा है, तो डब्ल्यू बराबर F into D cos theta होता है। जब एफ की वैल्यू ही जीरो है तो वर्क का मान क्या होगा, जीरो होगा। सेम क्वेश्चन इसको आप हम लोग प्रीवियस प्रीवियस क्वेश्चन देखे हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई आदमी दीवार को धक्का देता है लेकिन इसे विस्थापित करने में विफल रहे तो यह कार्य क्या कहलाता है? यह कार्य बिल्कुल कोई कार्य नहीं हुआ है, ठीक है। जब तक विस्थापन नहीं होगा तो कार्य जीरो होगा। सेम क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पिंड द्वारा किया गया कार्य निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है? तो किस पर निर्भर नहीं करेगा, तो वस्तु के वस्तु के प्रारंभिक वेग पर निर्भर नहीं करेगा। किसी वस्तु पर किया गया कार्य निर्भर नहीं करता है, तो अभी हम लोग डिस्कस किए हैं वस्तु के प्रारंभिक वेग पर। डायरेक्ट आपको कुछ भी नहीं करना है, डब्लू बराबर फार्मूला याद करना, डब्लू बराबर F into D cos theta होता है। आप देखिए किस पर निर्भर कर रहा है, फोर्स पर निर्भर कर रहा है, विस्थापन पर निर्भर कर रहा है और थीटा पे वैल्यू, थीटा जो फोर्स और विस्थापन के बीच का कोण है उस पर डिपेंड कर रहा है। तो यही तीन वैल्यू हैं, इसके अलावा कोई वैल्यू रहेगा तो उस पर डिपेंड नहीं करेगा। तो देख लो ऑप्शन देखो, वस्तु के आप आरंभिक वेग इसमें कहीं है, वी या यू का वैल्यू कहीं है, इसमें नहीं है, वेग का वैल्यू नहीं है तो यहाँ पे इस पर निर्भर नहीं करेगा। विस्थापन है तो विस्थापन पर डिपेंड करेगा, प्रयुक्त बल पर डिपेंड करेगा और उनके बीच के कोण पर डिपेंड करेगा, तीनों है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, न होने पर किया गया कार्य शून्य होगा, तो विस्थापन नहीं होगा तो कार्य शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य हुआ है ऐसा कहने के लिए दो शर्तों पूरी होनी चाहिए, उनमें से एक है तो वस्तु विस्थापित होनी चाहिए तभी से तभी कार्य होगा, अदरवाइज कार्य नहीं होगा। बल और विस्थापन का गुणनफल क्या कहलाता है, तो कार्य कहलाता है। सेम क्वेश्चन आप देख लीजिएगा, ठीक है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 है, किसी पिंड पर किया गया कार्य तभी किया जाता है जब, जब एक आंतरिक प्रभाव के माध्यम से ऊर्जा वृद्धि का अनुभव करता है, तो ऑप्शन नंबर ए। लागू किए गए बल और विस्थापन की दिशा के बीच का कोण 90 अंश है तो किया गया कार्य क्या होगा, तो किया गया कार्य जीरो होगा, क्योंकि कास थीटा कास 90 अंश का मान क्या होता है, जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 51, किसी वस्तु द्वारा कार्य करने की क्षमता या वस्तु में निहित ऊर्जा पर निर्भर करता है, तो कार्य करने वाली वस्तु की स्थिति और अवस्था पर निर्भर करता है। सेम क्वेश्चन इसको देख लेंगे, हम लोग प्रीवियस क्वेश्चन देखे हैं। गति करती हुई एक कार जब विपरीत दिशा में आती है, हवा का सामना करती है, कार पर हवा द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होगा, क्योंकि विपरीत कार्य हो रहा है। एक्सप्लेनेशन देखते हैं, जब गति करती हुई कार विपरीत दिशा में आती है तो हवा का सामना करती है तथा हवा द्वारा कार पर लगाया गया बल कार के विस्थापन के विपरीत कार्य करता है और लगाए गए बल की दिशा में वस्तु के विस्थापन के बीच का जो कोण है 180 अंश होता है। तो W बराबर F into D into cos एक सौ अस्सी अंश हो गया, तो एक कास एक सौ अस्सी अंश का मान नेगेटिव में आता है, दस बाई डब्लू का जो मान होगा क्या होगा, ऋणात्मक होगा। ठीक है, एक लड़की जिसका वजन 200 न्यूटन है, एफ के वैल्यू दे दिया, वजन दिया है तो एम जी के वैल्यू दिया, ठीक है, एम जी भार, और 2 मीटर ऊंचे एच के वैल्यू दे दिया है, 2 मीटर ऊंचे ब्रिज पर चढ़ती है, जी का मान दे दिया है। तो ब्रिज पर चढ़ने के बाद लड़की द्वारा किया गया कार्य डब्लू बराबर एम जी एच, ठीक है, तो एम जी के वैल्यू 200 गुणे दो, दो का मल्टीप्लाई करोगे तो 400। यहाँ पे जी का मान कंफ्यूजन करने के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई कार 500 न्यूटन की बल के साथ 15 किलोमीटर की दूरी की यात्रा करती है तो किए गए कार्य की गणना होगी, तो किए गए कार्य की गणना इतना होगा, मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आ जाएगा। सेम क्वेश्चन इसको भी देख लीजिएगा, सेम क्वेश्चन सारा दो ही फार्मूला पे है, दो फार्मूला डब्लू बराबर एम जी एच, डब्लू बराबर दूसरा को F into D cos theta, यही दो फार्मूला पर सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जा रहा है। ठीक है, देखिए सेम क्वेश्चन है, थोड़ा सा थ्योरी देखते हैं। किसी वस्तु पर बल लगाने पर यदि वह गतिशील में नहीं है तो इसे कहा जाता है कोई कार्य नहीं हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सारे क्वेश्चन देखिए सारा इसी फार्मूला बेस्ड है, जो हम लोग को लगेगा कि हाँ ये अलग है तो इसको हम देख लेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स देखते हैं। एक लड़का चार किलोग्राम के स्कूल के बैग को तीस सेकेंड तक पकड़ता है, उसके द्वारा किया गया कार्य शून्य होगा, क्योंकि पकड़ा हुआ विस्थापन नहीं है। जब तक विस्थापन नहीं होगा F into D cos theta, जब तक विस्थापन का मान कुछ नहीं होगा तब तक कार्य का मान जीरो होगा। यहाँ विस्थापन नहीं हुआ है तो यहाँ पे डी का मान जीरो है, तो इसकी वजह से जब जीरो का मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, जीरो होगा कार्य। क्लियर हुआ? कार्य तभी हो सकता है जब उसमें ऊर्जा होगा। देखिए एग्जाम्पल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य का उदाहरण नहीं है? कार्य का उदाहरण नहीं है, लड़के को कमरे के दीवार को धक्का मारना कार्य का उदाहरण नहीं है, क्योंकि जब तक विस्थापन नहीं होगा कार्य का मान क्या होगा, जीरो होगा। क्लियर? और कार्य का क्या हुआ है, लड़की द्वारा ट्राली को धक्का देने पर ट्राली का आगे बढ़ जाना, यह भी कार्य हुआ है क्योंकि विस्थापन हुआ है। सतह पर पड़े कंकड़ पर दबाव डालना, सतह पर पड़े कंकड़ पर दबाव डालना, इसमें भी कार्य हुआ। किताब को किसी ऊंचाई तक उठाना, ये भी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब प्रयुक्त बल की दिशा और वस्तु के गतिशील होने की दिशा एक दूसरे के लंबवत हो तो कोई कार्य नहीं हुआ है। थीटा का मान नब्बे अंश रहेगा। ठीक है, सारा क्वेश्चन यही है, आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है कोई वस्तु को तो उस पर किया गया कार्य वृत्ताकार पथ पर घुमाया जाता है तो विस्थापन क्या हो गया, बिल्कुल जीरो हो गया, डी का मान जीरो हो गया। जब डी का वैल्यू जीरो होगा तो डब्ल्यू बराबर F into D cos ninety होगा। डी के वैल्यू जब जीरो पुटअप करोगे तो इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे एफ और कास थीटा का, तो डब्ल्यू का मान क्या होगा, जीरो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब बल विस्थापन जब बल विस्थापन होता है तो बल द्वारा किए गए कार्य को ऋणात्मक माना जाता है। कब ऋणात्मक माना जाता है, जब बल की दिशा बल की विपरीत दिशा में होता है। ठीक है, क्लियर। सेम क्वेश्चन है, अब इसे देख लीजिएगा।
इसको क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन में एट्टी वन, आठ सौ किलोग्राम की एक कार द्वारा पाँच मीटर पर सेकंड से दस मीटर पर सेकंड के वेग से बढ़ाने में किया गया कार्य। देखो यहाँ पे we one का मान दे दिया, we to का मान दे दिया। We one का मान पाँच मीटर पर सेकंड है और we to का मान क्या है, दस मीटर पर सेकंड है। आठ सौ किलोग्राम एम की वैल्यू दे दिया है। तो किया गया कार्य डब्लू बराबर गति ऊर्जा में परिवर्तन पूछ रहा था, half M delta V square. Delta V का मतलब V two square minus V one square. Value put up करोगे आंसर आ जाएगा। अब नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग देखेंगे शक्ति पावर। नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग देखेंगे शक्ति पावर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा। तो इस लेक्चर में बस इतना ही। Thank you so much.